Good morning friends, welcome to P V R study. सुबह के CTET की Class का समय हो चुका है, आप लोग जल्दी से जुड़ जाएं और फिर हम देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण सवाल और उनके विस्तृत जवाब। ध्यान से देखिएगा और इस Class को पूरा देखिएगा। जैसा कि पहला सवाल आपके सामने है, आप लोग देख रहे हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन तक हमने पिछली Class में कर लिया था। इस Class में अब हम जो लोग करेंगे उसे ध्यान से देखिएगा। असम कुल मिलाकर कितने राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों से घिरा हुआ है? आप सभी जानते हैं असम जो है ये भारत का एक राज्य का नाम है। जी बिल्कुल, तो आपको यही बताना है कि असम जो है ये कितने केंद्र शासित प्रदेशों एवं राज्यों से मिलकर के घिरा हुआ है। ऑप्शन है छः, सात, आठ अथवा नौ। इनमें से कौन सा सही है आपको बताना है। उसके बाद हम बताएंगे आपको राइट आंसर और फिर आप लोग आगे बढ़ेंगे। तो आप लोगों ने कमेंट कर दिया होगा, इन्हीं उम्मीदों के साथ हम लोग आगे चलते हैं। हो गए सभी के कमेंट्स। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सात। असम जो है वो कुल मिलाकर के सात राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों से घिरा हुआ है। सुनिएगा, असम राज्य को पश्चिमी बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश अर्थात सात राज्यों की सीमाएं छूती हैं तथा दो देश भूटान और बांग्लादेश की सीमा भी असम राज्य से मिलती है। इसके बाद अगला सवाल आपके सामने है, सारनाथ कहाँ पर है? आप जानते हैं सारनाथ भारत में एक बहुत ही प्रसिद्ध स्थान है और ये कहाँ पर है? ऑप्शन आपके सामने हम दिखा रहे हैं। पहला ऑप्शन है केरला में है, महाराष्ट्र में है, गुजरात में है या उत्तर प्रदेश में है। इनमें से आप लोगों को बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। देखिए, पहला केरला, महाराष्ट्र यानी कि मायानगरी और उत्तर प्रदेश। तो इनमें जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। आप सभी जानते हैं कि भारत के सबसे बड़े राज्य के रूप में शुमार यूपी ऑल इंडिया में विख्यात है। जी हाँ, सबसे ज़्यादा सर्वाधिक जिले उत्तर प्रदेश में हैं और यहाँ पर बहुत से महत्वपूर्ण स्थान भी पाए जाते हैं। उसके बाद इसके बारे में अगर हम डिस्क्राइब करें तो ध्यान से सुनिएगा, सारनाथ कहाँ पर है? सारनाथ उत्तर प्रदेश में वाराणसी के निकट स्थित है। इसी स्थान पर गौतम बुद्ध ने पांच ब्राह्मण सन्यासियों को अपना प्रथम उपदेश दिया था, जिसे धर्मचक्र परिवर्तन के नाम से जाना जाता है। सारनाथ को ऋषिपत्तनम या मृगदाव के नाम से भी जाना जाता है। सारनाथ में मौर्य साम्राज्य अशोक महान ने ईंट से एक सौ अट्ठाईस फीट ऊंचे धमेख, धमेख मतलब जानते हैं धर्मराजिक, बौद्ध स्तूप का निर्माण कराया था।
भारत का राष्ट्रीय चिन्ह सारनाथ अशोक के सिंह स्तंभ की शीर्ष अनुकृति है। इसे भारत सरकार ने छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को राष्ट्र चिन्ह के रूप में अपनाया था। आपने देखा होगा जो भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है जिसमें आप लोग देखते हैं तीन बाघ तीन तरफ को मुँह करके खड़े हुए हैं। जी हाँ, तो वो इसमें दिखाया गया है। अगला नंबर सवाल है आपके सामने अठारह नंबर, कह रहा कि भारत के निम्नांकित राज्यों में से किसके तीन तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं। आपसे हमारा एक विनम्र प्रार्थना होगा, कृपया इस क्लास को पूरा देखिएगा और अगर अभी तक लाइक नहीं किया आपने तो लाइक अवश्य करिएगा और इस तरह की और भी क्लास पाते रहने के लिए चैनल को Subscribe करना ना भूलें, जिससे कि आपको और सभी क्लास मिलती रहें। भारत के निम्नांकित राज्यों में से किसके तरफ चारों तरफ यानी कि तीन तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं? असम, नागालैंड, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल। तो इनमें से आपका जो सही जवाब हो जाएगा वो आप लोग समझ चुके होंगे, गेस कर लिए होंगे, तो जल्दी से कमेंट कर दें। त्रिपुरा, जी हाँ, त्रिपुरा जो है इसका सही उत्तर होगा। त्रिपुरा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। यद्यपि पश्चिम बंगाल तीन अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को छूता है, लेकिन प्रश्न में तीन तरफ से अर्थात दिशाओं की बात कही गई है, इस आधार पर उत्तर जो है वो त्रिपुरा होगा। इसके बाद उन्नीस नंबर सवाल आपके सामने आ चुका है, इसका सही जवाब आप लोग बताएंगे और फिर हम आगे चलेंगे। निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है? ऑप्शन है मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम। तो देखिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? सी नंबर, सी मतलब मणिपुर। बांग्लादेश की सीमा से लगे भारतीय राज्य हैं आसाम, मेघालय, मिजोरम, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा। म्यांमार से अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम इन राज्यों की सीमाएं लगती हैं। यहाँ से ये स्पष्ट हो रहा होगा कि बांग्लादेश से सीमा नहीं लगती है किस राज्य की? मणिपुर की, ठीक है ना। तो नंबर बीस सवाल आपके सामने आ चुका है, इसका जवाब दीजिएगा। भारत के निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से कौन क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? चंडीगढ़, लक्षद्वीप, अंडमान एवं निकोबार, दमन एवं दीव। देखिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा आप लोग समझ चुके होंगे। सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो आपका है अंडमान एवं निकोबार द्वीप। देखिए मैं आपको सभी का क्षेत्रफल बताऊंगा, आप लोग ध्यान से सुनिएगा और फिर आप खुद ही अनुमान लगाइएगा कौन ज़्यादा है। सबसे पहले हम बात करेंगे अंडमान निकोबार द्वीप समूह की। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह का जो टोटल क्षेत्रफल है वो आठ हज़ार दो सौ उनचास क्या है वर्ग किलोमीटर। इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है चंडीगढ़। चंडीगढ़ का कुल क्षेत्रफल जो है वो एक सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है। तीसरे नंबर पर है दमन एवं दीव। दमन एवं दीव का कुल क्षेत्रफल एक सौ बारह वर्ग किलोमीटर है। और सबसे छोटा क्षेत्रफल में जो है वो आपका है कौन सा? लक्षद्वीप।
लक्षद्वीप का जो क्षेत्रफल है वो मात्र बत्तीस वर्ग किलोमीटर है। जी बिल्कुल छोटा सा है ये। अगला नंबर सवाल आपके सामने है, भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल, भूटान और चीन देशों से मिलती है? अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम। तो कौन सा राज्य है आपको बताना है, जल्दी से बताएं। सवाल नंबर इक्कीस के सही जवाब देखिएगा। ऑप्शन आपके सामने है अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। इनमें से कोई एक सही है जिसे आपको बताना है। इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सिक्किम। जी हाँ, बिल्कुल सिक्किम सही है। क्यों? क्योंकि भारत के मानचित्र को देखने से ऐसा स्पष्ट होता है कि सिक्किम प्रदेश की सीमाएं तीन देशों से मिलती हैं। पहला नेपाल से, दूसरा भूटान एवं तीसरा चीन से मिलती है। नंबर बाईस सवाल आपके सामने है, बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है आपकी परीक्षाओं में ये। निम्नलिखित में से किस दिशा की, ओ सॉरी माफ़ करिएगा, निम्नलिखित में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? चीन, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश। ये सभी भारत के पड़ोसी देश हैं और इनमें से सबसे ज़्यादा स्थलीय सीमा किस देश की है? जी ये हो जाएगा ऑप्शन बांग्लादेश। चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर की सीमा है बांग्लादेश की। सुनिएगा सभी का मैं बताता हूँ। उत्तर हो जाएगा बांग्लादेश। क्यों और कैसे? भारत के निकटवर्ती पड़ोसी देश जैसे कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार तथा बांग्लादेश व श्रीलंका है। भारत की स्थलीय सीमा उत्तर में चीन एवं नेपाल, उत्तर पश्चिम में अफगानिस्तान, पश्चिम में पाकिस्तान, पूर्व में बांग्लादेश एवं म्यांमार तथा उत्तर पूर्व में भूटान से मिलती हैं। पश्चिम में पाकिस्तान तथा पूर्व में बांग्लादेश के साथ भारत की सीमाएं मानव निर्मित हैं। मतलब समझ रहे हैं, पश्चिम में पाकिस्तान तथा पूर्व में बांग्लादेश के साथ जो भारत की सीमा मिलती है वो मानव के द्वारा बनाई गई है, जिसे तार वगैरह ला के लगा के घेरा जाता है ना, खंभा लगा के। और जो प्रकृति रूप से सीमा बनती है वो कैसी होती है? प्रकृति रूप से मतलब जैसे कोई पहाड़ है, नदियां हैं या फिर जंगल झाड़ियां हैं, तो इस तरह की सीमाएं जो मिलती हैं या बनती हैं वो क्या है? प्राकृतिक सीमा है। क्या आप जानते हैं कि ये बांग्लादेश और जो पाकिस्तान है इसके साथ जो सीमाएं हैं वो मानव निर्मित क्यों हैं? ऐसा क्यों है? क्योंकि ये दोनों भारत के पार्ट थे ना। पाकिस्तान भारत का भाग था, बांग्लादेश भी भारत का भाग था। जब भारत देश में बंटवारा हो गया, इन दोनों को अलग हो गए ये दोनों, तो भाई अगर आप एक ही घर में दो घर बनाएंगे तो आखिर आपको सीमा तो बनाना पड़ेगा ना। और यही वजह है कि इन दोनों देशों के बीच में जो सीमाएं हैं वो मानव निर्मित हैं। बाकी अन्य देशों के बीच की सीमाएं जो हैं वो क्या है? प्राकृतिक सीमाएं हैं, नेचुरली हैं।
ठीक है, आगे चलें। हाँ, तो हम बात कर रहे थे कि सबसे ज़्यादा सीमा किसकी है। स्थलीय सीमा के रूप में सबसे ज़्यादा बांग्लादेश की है, जो कि चार हज़ार छियानवे किलोमीटर यानी कि चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लगभग में है। इसके अलावा अफगानिस्तान की जो सीमा है मात्र एक सौ छः किलोमीटर है और ये दो महत्वपूर्ण थे। आगे बढ़ते हैं तो अगला सवाल आपके सामने है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में कौन सा स्थान है, ये आपको बताना है। पांचवा, छठवां, सातवां और आठवां। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का कौन सा स्थान है? देखिए इसका जो उत्तर होगा वो आप लोग समझ गए होंगे, तो मैं भी आपको बता दूं सातवां स्थान है। क्यों है? क्योंकि भारत से बड़े छह देश हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से। आप जानते हैं कि भारत का जो कुल क्षेत्रफल है वो बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो कि विश्व के क्षेत्रफल का लगभग में दो दशमलव चार परसेंट है। कितना है? Two point four percent. विश्व में शीर्ष क्षेत्रफल वाले जो देश हैं उनमें सबसे पहले रूस आता है, दूसरा नंबर पर है चाइना, तीसरा नंबर पर है ब्राज़ील, सॉरी माफ़ करिएगा थोड़ा सा इसमें कुछ सीरियल में गड़बड़ी हो रही है। पहला नंबर पर रूस है, दूसरा पर कनाडा है, तीसरा पर चीन है, चौथा नंबर पर अमेरिका है, पांचवा पे ब्राज़ील, छठवां पे ऑस्ट्रेलिया और सातवां पे है भारत। जी हाँ, क्षेत्रफल की दृष्टि में ये सभी के स्थान हैं। नंबर एक पर रसिया है, दूसरे पर कनाडा, तीसरे पर चाइना, चौथे पर अमेरिका, पांचवें पे ब्राज़ील, छठे पे ऑस्ट्रेलिया और सातवें पे भारत। समझ गए होंगे अब आपकी सातवां स्थान है। तो अगले सवाल की तरफ रुख करते हैं हम। चौबीस नंबर, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की सीमाएं भूटान राष्ट्र के साथ नहीं मिलती हैं? इसका मतलब ये कि भूटान के साथ में जो है सभी राज्यों की सीमाएं मिलती हैं, इसमें से मात्र एक की नहीं मिलती। समझ गए ना? तो चलिए हम आगे चलते हैं। देखिए चौबीस नंबर का जो सही जवाब हो जाएगा वो आप लोग सभी लोग समझ गए होंगे। इनमें से किस राज्य की सीमा जो है वो नहीं मिलती है, बाकी सभी राज्यों की मिलती है। तो आप लोग जल्दी से कमेंट कर दें और फिर थोड़ा सा वेट करेंगे तो हम आपको ज़रूर बताएंगे और अच्छे तरीके से बताएंगे, इसलिए आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार अवश्य किया करें, ठीक है ना। तो चलें आगे बढ़ें। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मेघालय। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। मेघालय राज्य की सीमा भूटान राज्य के साथ नहीं मिलती है, जबकि सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश तथा पश्चिम बंगाल की सीमा भूटान से मिलती है। अगला सवाल आपके सामने है, भारत में तटीय राज्यों की संख्या कितनी है, यह आपको बताना है। तो भारत में तटीय राज्य कुल कितने हैं? छः हैं, सात हैं, आठ हैं या नौ हैं? देखिए इसको मैं क्लियर कर देना चाहता हूं, यहीं पर ध्यान दीजिएगा। भारत में जो तटीय राज्यों की संख्या है उसको मैं यहीं पे सब कुछ कंफर्म कर दूंगा, और वो है नौ।
आप इन नौ की नाम सुन लीजिए, ध्यान दीजिएगा कौन कौन से हैं। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, पश्चिम बंगाल। गुजरात राज्य की सीमा यानी कि तटीय सीमा सबसे लंबी है क्योंकि इसमें सर्वाधिक क्रीक है। भारत में द्वीपों समेत देश की कुल तटीय सीमा सात हज़ार पाँच सौ पंद्रह दशमलव पाँच किलोमीटर है। कितना है? सात हज़ार पाँच सौ पंद्रह दशमलव पाँच किलोमीटर है। समझ गए ना आप लोग? तो समझ गए तो जल्दी से इस क्लास को लाइक कर दें। फिर इसी क्लास में मात्र इतना ही, फिर से अगली क्लास और अगले उम्मीद के साथ हम उपस्थित होंगे आपके सामने। चैनल को लाइक करें, Subscribe करें और इस वीडियो को अवश्य शेयर करें। अगर इस पीडीएफ फाइल को प्राप्त करना चाहते हैं जो इसमें देख रहे हैं तो इस नंबर पर जे ओ I N join लिख कर भेजें और टर्म एंड कंडीशन के साथ क्लास को ज्वाइन करें और आप सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही। आज के लिए बस इतना ही। मैं Prajkumar यदुवंशी फिर से अगली क्लास के साथ, तब तक के लिए आप सभी को thank you.